नमस्कार, मैं मानस मिश्रा वाली NEWS NATION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बड़ी खबर आ रही है सुप्रीम कोर्ट से, जहां सुप्रीम कोर्ट में मुस्लिमों के जो चार बीवियां रखते थे अब वो चार बीवियां नहीं रख पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया है और UCC पर modi का यह सबसे पहला धमाका आपको दिखाने जा रहे हैं। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने क्या कुछ कहा है और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी की धारा 125 के तहत मुस्लिमों के भी अपने शौहर से गुजारे भत्ते की मांग करने का जो जायज फैसला था उसे जायज ठहराया है। इस फैसले में 1985 में शाहबानो बेगम के मामले में एक शीर्ष अदालत के ऐतिहासिक निर्णय की यादें ताजा कर दी हैं। सीआरपीसी की धारा 125 के धर्मनिरपेक्षता प्रावधान के तहत मुस्लिम महिलाओं को भरण पोषण का भत्ता देने का विवादास्पद जो मुद्दा था 1985 में राजनीतिक गलियारों में गूंजा था। उस वक्त मोहम्मद अहमद खान बनाम शाहबानो बेगम मामले में संविधान पीठ ने सर्वसम्मति से यह फैसला सुनाया था कि मुस्लिम महिलाएं भी गुजारा भत्ता पाने की हकदार हैं। तलाकशुदा पत्नी द्वारा मांगी जा रही भरण पोषण राशि के संबंध में धर्मनिरपेक्ष और पर्सनल लॉ के प्रावधानों के बीच कोई टकराव है तो भी सीआरपीसी की धारा 125 का प्रभाव सर्वोपरि होगा। सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस बीबी नागरत्ना और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह की पीठ ने अपने फैसले में कहा कि शाहबानो मामले के फैसले में कहा गया था कि जो मुस्लिम महिला तलाक दिए जाने या तलाक मांगने के बाद अपने गुजारे भत्ते में सक्षम नहीं है, वो अपने पति से गुजारा भत्ता मांगने की हकदार हैं। इस मामले में बीबी के प्रति शौहर के भरण पोषण के दायित्व के मुद्दे पर व्यापक चर्चा की गई है। आइए लीगल एक्सपर्ट से समझते हैं कि इस धारा में बुनियादी पहलुओं के बारे में और इससे जुड़े पेच के बारे में क्या चीजें हैं। आखिर क्या है धारा 125 जिसके भरण पोषण दी नहीं देने पर जेल हो सकती है। जी हां, दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट अनिल सिंह श्रीनेत कहते हैं कि दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी की धर्मनिरपेक्ष है और आपराधिक मामलों के कानून धर्मनिरपेक्ष है। पर्सनल लॉ ऐसे मामलों में बेअसर है। दंड प्रक्रिया संहिता का एक सेक्शन है 125, इसमें बीबी अगर सक्षम नहीं है तो वह अपने पति के भरण पोषण का मांग कर सकती है। इस धारा के तहत भी मां भी अपने बेटे से भरण पोषण का मांग कर सकती है। यह कानून हर धर्म के लोगों पर लागू है। इसमें मुस्लिम महिला भी आती हैं और भरण पोषण की मांग कर सकती हैं। अगर पति भरण पोषण देने से इनकार करता है तो उसे हर महीने के हिसाब से सजा होगी, यानी जिस महीने वह भरण पोषण नहीं देगा उस महीने की जेल हो, उसे जे, एक, एक महीने की जेल होगी। ऐसा तब तक करना होगा जब तक कि उस व्यक्ति की बीवी तलाक लेकर दूसरी शादी नहीं कर ले। यहाँ तक कि बिना तलाक के किसी भी मुस्लिम महिला का गुजारा भत्ता जो है वो मांग सकती है। अगर उसे लगता है कि दूसरी बीवी से शादी के बाद उसका पति उसकी उपेक्षा करता है तो वह अपने उसके लिए भरण पोषण का दावा कर सकती है। यूनिफॉर्म सिविल कोड में इतना परहेज आखिरकार क्यों है, ये समझना पड़ेगा। अनिल कुमार सिंह श्रीनेत के अनुसार कोई भी आपराधिक मामला सभी धर्मों पर समान है। आपराधिक मामलों में कॉमन सिविल कोड ही लागू होगा। जैसे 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 घरेलू हिंसा के मामले में बात करें तो आपराधिक मामलों के तहत ही डील किए जाते हैं, वहां भी पर्सनल लॉ मान्य नहीं है। यह कानून पर्सनल शुरू होने से ही है और सीआरपीसी की धारा 125 धर्मनिरपेक्ष धारा है। चूंकि यह आपराधिक धारा, इसलिए मुस्लिम तलाक या घरेलू हिंसा के मामलों में इस कानून का विरोध करते हैं। उन्हें यह डर है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होने से मुस्लिम महिलाएं ज्यादा ताकतवर हो जाएंगी और कोर्ट के जरिए अपना हक ले लेंगी। धारा 125 का नेचर आपराधिक पर्सनल लॉ मान्य नहीं होगा। जी हाँ, एडवोकेट अनिल सिंह श्रीनेत कहते हैं कि शादी करना, तलाक लेना, प्रॉपर्टी में हिस्सा लेना, दान देना या वसीयत करना सिविल के मायने हैं। मुस्लिम के लिए ये मामले पर्सनल लॉ के तहत डील किए जाते हैं, यानी ऐसे मामलों में शरिया कानून अप्लाई होता है। चूंकि भारत में शरीयत कानून लागू नहीं है, यह सिर्फ इस समुदाय के लिए दीवानी मामलों में ही लागू होता है। वहीं आपराधिक मामलों का यह अर्थ है कि आपराधिक मामलों में जैसे घरेलू हिंसा या क्रिमिनल नेचर के मामले जैसे तलाक के मामलों में पर्सनल लॉ के अनुसार यहां पर पर्सनल लॉ के असर नहीं डाल सकता है। मुस्लिमों का कहना है कि उनके लिए इन मामलों को भी शरिया कानून माना जाएगा, क्योंकि मुस्लिम पुरुष किसका क्यों आखिरकार विरोध करना है उसको थोड़ा समझिएगा। मुस्लिम पुरुष कॉमन सिविल का कोड को यह कर के विरोध करते हैं कि हमारे पर्सनल लॉ में तलाक के मामलों को लेकर व्यवस्था दी गई है, मगर उनकी बात इसलिए नहीं मानी जा सकती है क्योंकि आने वाले समय में वो आपराधिक मामलों में ही पर्सनल लॉ लागू करने की डिमांड कर सकते हैं। मुस्लिम पुरुष समुदाय इस बात में से डरता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के आने से मुस्लिम महिलाएं ताकतवर हो जाएंगी और वो गुजारे भत्तों की मांग कर सकती हैं, घरेलू हिंसा में शौहर को जेल पहुंचा सकती हैं, जबकि शरिया में इस तरह का खास प्रावधान नहीं है। मुस्लिम पुरुषों का मनमानापन खत्म हो जाएगा। पहली बीबी को गुजारा भत्ता दिए बिना दूसरी बीबी नहीं ला सकते हैं, जबकि सेक्शन 125 उसके इस मनमोह मानेपन पर लगाम लगा सकता है। पहली बीबी बिना तलाक दिए ही पर्याप्त गुजारा भत्ता मांग सकती है, वह शौहर के साथ रहकर भी उससे खर्चा मांग सकती है, जबकि पर्सनल लॉ के में शौहर ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं है। प्रॉपर्टी में महज छह फीसदी हक हक यहां पर है, कैसे होगा गुजारा भत्ता? जी हां, एडवोकेट अनिल कुमार सिंह का श्रीनेत कहते हैं कि मुस्लिम समुदाय में प्रॉपर्टी के मामले में महिलाओं का अधिकार नहीं है।
अभी शरिया के मुताबिक मुस्लिम महिलाओं की संपत्ति का महज छह फीसदी हक है, यानी बीबी अपने शौहर की प्रॉपर्टी में बस छह फीसदी का हिस्सा ले सकती है। यहाँ बेटे का हिस्सा पैंतालीस फीसदी, जबकि बचे हुए हिस्से में बेटियां समेत बाकी लोगों का हिस्सा होगा। ऐसे में जब बीबी अपने गुजारे भत्ते में सक्षम नहीं है तो उस छह फीसदी में क्या होगा, यह सबसे बड़ा सवाल है। इन सब के बीच civil code, uniform civil code आने से क्या बदल जाएगा वो थोड़ा समझ लीजिएगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड आने पर यह मुस्लिम समुदाय के सिविल मामलों में लागू हो जाएगा। चार बीवियां नहीं रख पाएंगे, ज्यादा बच्चे पैदा करने पर खुद भी रोक लग सकती जाएगी, प्रॉपर्टी का विवाद खत्म हो जाएगा, मुस्लिम महिलाओं को भी पति के और प्रॉपर्टी के बराबर का हक हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में यानी सीआरपीसी की धारा 125 सब पर अप्लाई होगा। इसमें मुस्लिमों के लिए शरिया कानून पर चोट पहुंचती है। क्या कहता है मुस्लिम पर्सनल लॉ उन्नीस सौ सैंतीस? जी हाँ, उन्नीस सौ सैंतीस मुस्लिम लॉ, जो दिल्ली के साकेत के कोर्ट के एडवोकेट शिवाजी शुक्ला का कहना है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट उन्नीस सौ सैंतीस मुस्लिमों के पर्सनल मैटर में डील करता है। इस्लामी कानून के तहत मुस्लिम महिलाएं अपने शौहर के नफकाह यानी गुजारा भत्ता मांग सकती हैं, हालांकि उसकी कई शर्तें हैं। इस कानून के तहत हर वो तलाक ले चुकी महिला, मुस्लिम महिला जिनका निकाह कानून के तहत हुआ है, वह गुजारे भत्ते के हकदार हैं। नफका के तहत रोटी, कपड़ा और मकान, इन खर्चों को शामिल किया जाता है। अगर निकाह अमान्य है तो अनियमित है तो पति, पति नफका देने के लिए बाध्य नहीं है। मुस्लिम महिलाओं के खिलाफ नफकाह का यही पेच है। मुस्लिम महिला अधिनियम में इसे में इद्दत की अवधि रखी गई है और मायने एडवोकेट शिवाजी कहते हैं कि मुस्लिम महिला यानी तलाक प्राधिकारियों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत भरण पोषण से संबंधित कई प्रावधान किए गए हैं। इस कानून के मुताबिक मुस्लिम बीबी की इद्दत की अवधि तक पाने का, मदद पाने का हक है, यानी कि एक पति का अपनी पत्नी के प्रति दायित्व इद्दत की अवधि तक अंत तक जारी रहता है और वही इद्दत की अवधि खत्म होने के बाद महिला खुद अपना भरण पोषण करने के लिए असमर्थ हो तो वह अपने उन रिश्तेदारों से जो उसकी मृत्यु के बाद उसके पति की संपत्ति प्राप्त करने के हकदार रह होने से उचित और समान भरण पोषण की मांग कर सकती है। क्या है इद्दत जिससे मुस्लिम समुदाय में है कहीं ना कहीं अहमियत? एडवोकेट कहते हैं, एक एडवोकेट शिवाजी के शुक्ला के अनुसार इस्लाम में इद्दत यानी इद्दाह अरबी भाषा का शब्द है जो वहीं से आया है। उसका सीधा मतलब ऐसे ये है कि इंतजार का वक्त, यानी कि किसी भी महिला के तलाक या उसके पति के मृत्यु के बाद वह अवधि इद्दत कहलाती है जिसका पालन करना उस महिला के लिए अनिवार्य है। इस अवधि के दौरान वह किसी अन्य पुरुष से शादी नहीं कर सकती है। इसका मुख्य मकसद तलाक की स्थिति में या पूर्व पति की मृत्यु के बाद पैदा हुए बच्चे के पितृत्व के बारे में किसी दूसरे किसी भी प्रकार के संदेह को दूर करना है।
इद्दत परिस्थितियों के मुताबिक अलग अलग अवस्था में हो अलग अलग हो सकती है। ज्यादातर मामलों में एक तलाकशुदा महिला की इद्दत की अवधि तकरीबन 130 दिनों की होती है। इस दौरान उस महिला के निकाह करने की पाबंदी होती है। अगर कोई महिला तलाक होने या विधवा होने के बाद गर्भवती है तो इद्दत तब तक जारी रहेगी जब तक वह बच्चे को जन्म ना दे देती। सुप्रीम कोर्ट कर चुका है कि कॉमन सिविल कोड की वकालत राजीव गांधी सरकार की स्थिति को साफ करने की कोशिश के तहत मुस्लिम महिला इन तलाक पर अधिकारियों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी लाई है, जिसमें तलाक के समय ऐसी महिलाओं को अधिकारों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया। सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की संविधान पीठ ने उन्नीस सौ छियासी के अधिनियम को संवैधानिकता वैधता को 2001 के डेनियल लतीफी के मामले में बरकरार रखा था। यानी कि साफ तौर पर अब UCC पूरी तरह से शरीयत कानून और मुसलमान में जिस तरह से अलग-अलग चार बीवियों रखने का और एक बीवी के बाद दूसरी बीवी, दूसरी के बाद तीसरी बीवी और चौथी बीवी, उसके बाद उनको गुजारा भत्ता ना देना, सीधे तौर पर ये, ये UCC चोट लेकर आएगी। और सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला भी बड़ा ही आम है। आप सभी से अनुरोध करेंगे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, नीचे दिए नंबर्स पर सहायता राशि गूगल पे, फोन पे, पेटीएम के माध्यम से जरूर भेजें। बने रहे ओनली NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।